जब हम weight loss journey पे होते हैं, खाना पीना थोड़ा सा कम कर देते हैं, तो कई बार हमें बहुत ज़्यादा क्रेविंग्स होती है। जैसे सर्दियों के मौसम में सुबह सुबह पराठा खाने की क्रेविंग्स, ऐसा मन करता है कि कुरकुरा पराठा हो, उसके ऊपर हल्का सा घी हो और कितना मज़ा आ जाए। लेकिन हम इस वजह से डर जाते हैं कि हमने खा लिया तो हमारा वेट बढ़ जाएगा, तो छोड़ो हम नहीं खाते, और इस क्रेविंग को मन में लिए घूमते रहते हैं। तो मैं एक पराठे की रेसिपी आपको बताने वाली हूँ, चाहे आप रोटी बनाइए, पराठा बनाइए, ये आपकी मर्जी है। न्यूट्रिएंट भरपूर मात्रा में होंगे। अगर सब्जियाँ आप नहीं कंज्यूम कर पा रहे हो, उसके साथ आप कंज्यूम भी कर सकते हो, वो मैं बता दूंगी किस तरीके से पराठा बनाना है, किस तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा सब्जियाँ आप इसमें ऐड करके, और सिर्फ एक आलू डालना है और आलू का टेस्ट भी आपको आ जाएगा। अगर आलू के पराठे आपको बहुत पसंद है तो स्पेशल आलू उबालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये सोचना नहीं पड़ेगा आलू के पराठे खाएंगे तो हमारा वेट बढ़ जाएगा, इसलिए हम आलू के पराठे खाना बिल्कुल बंद कर देते हैं। लेकिन इस तरीके से बनाओगे टेस्ट तो आएगा ही आएगा, साथ में weight loss भी होगा। और हाँ, बच्चों को भी ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आने वाली है, क्योंकि मेरे बच्चे रोज यही पराठा मांगते हैं। तो चलिए देखते हैं ये पराठा आपको किस तरीके से बनाना है, जो कि आपको न्यूट्रिएंट तो देगा ही देगा, साथ में आपका weight loss भी करेगा और आपको खुश भी करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। हेलो फ्रेंड्स, मैं suman chauhan, certified dietitian, nutritionist, आपकी फिटनेस ट्रेनर। मेरे चैनल health city में आपका स्वागत है। देखिए इंग्रेडिएंट देखते हैं सबसे पहले क्या क्या आपको लेना है। सबसे पहले कोई भी सब्जी हो आपके घर में, कुछ भी सब्जी हो, मटर हो तो मटर भी ले सकते हैं, छील के उनको बस ग्राइंड करना है। तो मेरे पास जो जो सब्जियां मैंने वो ले ली है। मेरे पास फूल गोभी थी, मैं कुछ भी सब्जी डाल लेती हूँ जो भी होती है टाइम पे। फूल गोभी है, एक गाजर ली है, टमाटर भी ले लिया है, एक छोटा सा आलू ले लिया है, एक प्याज लिया है और बहुत सारा धनिया पत्ता लिया है। कोई भी आपके पास पत्ता हो, मेथी पत्ता हो, पालक पत्ता हो, कुछ भी आप ले सकते हैं। सबसे पहले तो इनको मुझे कद्दूकस करना है। सब्जियों को मैं कद्दूकस करूंगी, एक साथ ही कर लूंगी। और थोड़ा सा जैसे कि आटे की ज़रूरत तो पड़ेगी, तो उसमें बहुत कम आटा भी आपका लगेगा, आटा कम लगेगा, सब्जियों की क्वांटिटी ज़्यादा होगी, इसलिए न्यूट्रिएंट आपको भरपूर मिलेंगे और आपको ये भी लगेगा कि आप पराठा खा रहे हो, आपको संतुष्टि पूरी हो जाएगी। और इसको मैं बारीक काट लूँगी। सबसे पहले मैं आटा डालूंगी। सारी सब्जियों को इसके अंदर ही डाल देना है।
ये धनिया पत्ता बारीक कटा हुआ और एक मैंने हरी मिर्ची बारीक काट ली थी। अगर बच्चे हैं और मिर्ची खाना पसंद नहीं करते तो इसको अवॉइड भी कर सकते हैं। अब थोड़ी सी मैं डालूँगी अजवाइन, बहुत थोड़ी सी, इतनी सी, थोड़ा सा धनिया पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार जितना आपको पसंद है। अगर सब्जी के साथ खा रहे हैं, अलग से कोई दाल सब्जी बनाई हुई तो नमक को अवॉइड भी कर सकते हैं। और बस इसको अच्छे से मैश करना है और पानी तभी डालना है अगर आपको लगे पानी डालने की ज़रूरत है, नहीं तो सब्जियों के अंदर पानी होता ही है तो उससे भी कई बार हमारा आटा बन जाता है। तो आटा बन गया है, बन के तैयार हो गया है। अब चलिए पराठे बनाना शुरू करते हैं। आप थोड़ा सा टाइट करना चाहे तो उसी हिसाब से आटा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अभी आपको मोटा लग रहा है, लेकिन जब ये सिक जाएगा ना, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा सब्जियां हैं, तो जब सब्जियां सिक जाती है तो वो और ज़्यादा मतलब कि क्या बोलते हैं ना, क्वांटिटी में कम हो जाती है। तो ये पराठा जब आप डालोगे बना के तो मोटा दिखेगा और जब सिक जाएगा तो बहुत पतला दिखेगा और इससे आपका सेटिस्फेक्शन ज़्यादा होगा। कहने का मीनिंग ये है, जब आप इतना सारा फाइबर ऐड करके आटे में खाते हो ना, तो आप कम खाओगे और पूरे तरीके से सेटिस्फाइड हो जाओगे, यानी पेट आपका भरा हुआ आपको फील होगा। ये नहीं कि नहीं और क्रेविंग्स हो रही है, हल्का सा लग रहा है, तीन पराठे खा लिए फिर भी आपको लग रहा है और खाने का मन हो रहा है, ऐसा नहीं होगा। अब इस पर थोड़ा सा ऑयल या घी आप लगा सकते हैं। मैं ज़्यादातर बच्चों को टिफ़िन में यही पराठा देती हूँ, क्योंकि बच्चे ये बोलते हैं ना कि मम्मी कुछ अच्छा बना के दो। आलू के पराठे बार-बार बच्चों को खिलाएंगे बच्चे मोटे हो जाएंगे, और सब्जियों के पराठे आपने देखा है, अगर हम सब्जियों की स्टफिंग कर देते हैं पराठों के अंदर तो बच्चे कहते हैं मम्मी अच्छा सब्जियां डाल दी, तो इसमें बच्चों को पता ही नहीं चलता कि मम्मी ने डाला क्या है। और क्रंची एकदम, और ऊपर से थोड़ा सा घी लगा दो, बच्चों को मज़ा आ जाता है। तो ये अच्छे से सिक चुका है।
और ये बहुत थोड़ा सा हमने घी लगा दिया है ताकि हमारा टेस्ट और बढ़ जाए। और घी कोई ख़राब चीज़ नहीं होती, ये नहीं कि वेट हमेशा घी बढ़ाता है तो घी खाना बंद कर देंगे। थोड़ा घी आपको ज़रूर खाना चाहिए, गुड फैट भी आपकी बॉडी में होना चाहिए। तो इस तरीके से हमारे पराठे तैयार हैं। इनको आप चाय के साथ या आप दही के साथ या आप अचार के साथ, किसी चीज़ के साथ भी खाना चाहते हो, आप निसंकोच खा सकते हो। आपको ये नहीं उस दिन सोचना पड़ेगा कि यार न्यूट्रिएंट तो हमारी बॉडी को मिले नहीं, हम तो weight loss journey पे थे तो ये क्या हो गया, ये तो गलत चीज़ें हमने खा ली, मतलब बहुत सारा ऐसा दिमाग में भर जाता है। तो इन्हें खाने के बाद आपको ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना है और ना ही आपको हैवीनेस लगेगी। आलू के परांठे खा के आपका पेट फूल जाता है, इनको खाने के बाद पेट बिल्कुल नहीं फूलेगा, अच्छे से भूख भी लगेगी और पेट आपका ऐसा नहीं कि पेट भारी हो गया, बड़ा हो गया है तो सोचना पड़ रहा है। तो चलिए जल्दी से मेरे मुंह में भी पानी आ गया है क्योंकि मुझे बहुत ही पसंद है इस तरह के पराठे। हम्म, यकीन मानिए एक बार मेरे कहने से ट्राई कर लेना और फिर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आपको कैसे लगे। और फ्रेंड्स ये देखिए कितने क्रंची आपको दिखाती हूँ, कितने सॉफ्ट है, सिर्फ एक आलू डाला है, देखिए कितने सॉफ्ट हैं। ये देखिए आप खाएंगे तो यकीन आपको हो जाएगा कि इससे स्वादिष्ट पराठा कोई हो ही नहीं सकता। आलू के पराठे खाना आप भूल जाओगे, समोसे कचौड़ी खाना भूल जाओगे इन पराठों को खाने के बाद। और इन पराठों को आप अगर बनाना चाहते हो तो जैसे हम रोटी बनाते हैं सब्जी के साथ, आप रोटी भी बना सकते हैं, बस आपको नमक नहीं डालना है, आपको घी नहीं लगाना है, इसको आपको आंच पे ऐसे ही सेक लेना है। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। आप अपने आप तो ट्राई करेंगे ही करेंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो शेयर भी करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक जरूर करना। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।